दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. इस वीडियो में आप देख सकते हैं, इसमें दिखाई दे रहा है राइस पोलिश पाउडर। मछली के शिकार के लिए राइस पोलिश पाउडर का इस्तेमाल होता है। बहुत से जगह इसको ब्रान बोलते हैं। तो हमारे बहुत से व्यूअर सवाल करते हैं कि राइस पोलिश पाउडर कहाँ मिलेगा। इस वीडियो में मैं वही जानकारी दूंगा, आपको दिखाऊंगा वीडियो में किस तरह से राइस पोलिश पाउडर बन रहा है और ये कैसे बन रहा है। दोस्तों, ये धान कूटने के मशीन पर मिलता है। धान कूटने के बाद जो चावल को सफाई किया जाता है, चावल जो निकलता है उसको थोड़ा चमकाने के लिए सफाई किया जाता है, वहीं पे ये राइस पॉलिश पाउडर मिलेगा। तो देखिए, यहाँ धान कूट कूटा जा रहा है और एक बार ये कूट चुके हैं, दूसरी बार ये उठा करके अभी मशीन में डालेंगे। देखिए, अभी यहाँ से ये उठा करके मशीन में डालेंगे। डालने के बाद से दूसरे तरफ से ये धान कूटने के बाद चावल निकलेगा। चावल निकलने के बाद से क्या करेंगे, देखिए ये डाल दिया और डालने के बाद से देखिए दूसरे साइड से इधर से ये चावल निकल रहा है। चावल अभी ब्राउन कलर का है, लेकिन जब इस चावल को हम दूसरे मशीन में जो बगल में दिखाई दे रहा है इस मशीन में डालेंगे तो यहाँ से ये साफ होने के बाद थोड़ा चमकदार हो जाएगा और वाइट कलर का दिखाई देगा, सफ़ेद हो जाएगा। देखिए वीडियो में आप देख सकते हैं। तो यही जो मशीन है ना, इसके अंदर चावल को सफाई करके उसका छिलका जो है निकाला जा रहा है। निकालने के बाद आप वीडियो में देख लीजिए, यहाँ पर चावल निकल रहा है, मैं दिखा रहा हूँ आपको हाथ में लेकर के। देखिए अभी चावल कितना वाइट दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसके ऊपर का हिस्सा जो है ये छिलका जो इसका निकाला जा चुका है। ये चावल को पॉलिश किया है इस मशीन ने। तो पॉलिश करने के बाद जो बुरादा बचता है ना, यानी चावल के छिलका के ऊपर जो सफाई किया गया है वो निकाल करके देखिए यहाँ दूसरे साइड में यहाँ पर निकल रहा है ना, यही राइस पॉलिश पाउडर है। क्योंकि राइस को, चावल को पॉलिश करने के बाद उसका ऊपर का जो छिलका निकला है ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आप देखिए, मैं हाथ में लेकर दिखाता हूँ, यही राइस पॉलिश पाउडर है। इसको बहुत से जगह ब्रान बोला जाता है, चावल का ब्रान या राइस ब्रान बोल सकते हैं, राइस पॉलिश पाउडर बोलेंगे, यही है। देखिए मैं हाथ में लेके दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों को भी जानकारी दीजिए। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए थैंक यू, शुक्रिया।